नमस्कार दोस्तों, मैं हूं पवन और आप देख रहे हैं pawan infotech चैनल। दोस्तों, पिछले वीडियो में हमने आपको बताया था कि edius सॉफ्टवेयर को कैसे ओपन करते हैं, उसमें कैसे सेटिंग करते हैं और वीडियो एडिटिंग की डेटा को कैसे हम ढूंढते हैं, फिर उसे कस्टमाइज कैसे करते हैं ताकि हम वीडियो एडिटिंग करते समय उसे आसानी से इंपोर्ट करा सके। और आज के इस वीडियो में मिक्सिंग करने वाले सॉफ्टवेयर के लेआउट के बारे में सीखेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
सॉफ्टवेयर तीन भागों में बटा होता है। सबसे पहले वाले भाग को देख लेते हैं तो ये हमारा प्रीव्यू विंडो होता है, जिसमें ऑडियो वीडियो जो भी हम प्ले करते हैं तो उसका हम प्रीव्यू देखते हैं। दूसरा विंडो होता है या बिन विंडो होता है, जिसमें डेटा को इंपोर्ट कराया जाता है। और तीसरा और कंपलसरी जो होता है टाइमलाइन विंडो। इसी पर, इसी टाइमलाइन पर हम डेटा को लाते हैं और इसको फिल्टर करते हैं, एडिटिंग करते हैं या जो भी करना होता है, जो भी प्रक्रिया है प्रोसेसिंग यहीं पर की जाती है।
अब वीडियो एडिटिंग करने से पहले सबसे पहले हम बिन फोल्डर का उपयोग करते हैं, जिसमें अपने डेटा को इंपोर्ट कराते हैं। इंपोर्ट कराने के लिए ध्यान दीजिए दोस्तों, और कैसे पता लग रहा है आप बिन फोल्डर में, तो देखिए पॉइंटर पर यहाँ पर बिन आपको नज़र आ रहा है। जैसे ऐसे इफेक्ट को क्लिक करें तो इफेक्ट से संबंधित विकल्प यहाँ आ जाएंगे। सीक्वेंस मार्कर में जाएं तो सीक्वेंस मार्कर, और इन्फॉर्मेशन में जाएं तो फिल्टर लगाए होंगे, वो सब सूचना यहाँ आती है। सोर्स ब्राउजर की मदद से भी डेटा को ला सकते हैं। खैर ये हम नहीं सीख रहे हैं, फिलहाल हम बिन सीख रहे हैं तो बिन को ध्यान देते हैं। बिन को क्लिक करेंगे, आप चाहें तो यहाँ पे फोल्डर वाइज भी डेटा को मंगा सकते हैं। तो मुझे फोल्डर वाइज नहीं मंगाना है, एक ही बार रूट के अंदर ही ला देना है सीधे सीधे। तो यहाँ खाली विंडो दिख रहा है आपको रूट जीरो स्लैश वन, इसके खाली जगह पे राइट क्लिक कीजिए और ऐड फाइल को क्लिक कीजिए। ऐड फाइल को क्लिक करने के बाद ओपन का विंडो आ जाएगा, जहां अभी मैंने बताया था कि आपका कहां पर है डेटा, उसको सेलेक्ट कीजिए। तो computer, master data, happy wedding और इसमें त्रिवेणी वीडियोग्राफी, नौका टोला और तिलक। डबल क्लिक करते जाइए, वीडियो को कंट्रोल ए कीजिए, सभी वीडियो को एक साथ, और ओपन को क्लिक कीजिए। ओपन करने के बाद देखिए सभी की सभी फाइलें लोड हो रही हैं। लोड होने के बाद से सभी की सभी वीडियो यहाँ पर आ चुकी हैं। अब इसके नीचे जाइए खाली जगह में और पुनः राइट क्लिक कीजिए, ऐड फाइल को क्लिक कीजिए और यहाँ पर बैक कीजिए, बैक कीजिए और यहाँ पर फोल्डर। ध्यान रहे दोस्तों, हो सकता है यहाँ पे बैक बटन आपका काम ना करे, तो यहाँ खाली जगह पे क्लिक करके आप कीबोर्ड से बैक बटन प्रेस करेंगे। अब विवाह और विवाह की वीडियो को भी कंट्रोल ए करेंगे, सभी को सेलेक्ट और ओपन करना। इंपोर्ट हो रहा है, सभी डेटा आ चुके हैं। तो अभी बिन के अंतर्गत ही सबसे ऊपर स्क्रॉल बटन से स्क्रॉल कीजिए और कंट्रोल ए कीजिए सभी फाइलों को सेलेक्ट करने के लिए। और यहाँ पे पहला देखिए सीक्वेंस वन, चूँकि जो टाइमलाइन पे सीक्वेंस वन दिख रहा है यही वाला, ये पेज जो हम मानते हैं अन्य प्रोग्राम में वही पेज है, तो इसे छोड़ेंगे। तो सिलेक्शन को छोड़ने के लिए कंट्रोल के साथ उस आइटम पर क्लिक करते हैं जिसे डी सेलेक्ट बोलते हैं। अब इसको छोड़कर बाकी सभी के सभी सेलेक्ट हैं। तो ध्यान दीजिए दोस्तों, अब इसे आप ड्रैग एंड ड्रॉप करके आप टाइमलाइन विंडो पर वन वी ए पर लाएँगे। किस पर? वन वी ए पर। तो वन वी ए पर लाने के लिए दो तरीके होते हैं। यदि आप ड्रैग एंड ड्रॉप नहीं कर सकते हैं तो मैं आपको दूसरा तरीका बताऊंगा, लेकिन सबसे पहले ड्रैग एंड ड्रॉप करना सीख लीजिए, जो कि बेहतर तरीका यही है। तो पहले वाले आइटम को क्लिक कीजिए और क्लिक किए रखिए, ध्यान रहे पहले से सब सेलेक्ट है। क्लिक कीजिए और क्लिक किए रखिए और ड्रैग एंड ड्रॉप माउस की सहायता से उसे घसीटते हुए लाइए और वन वी ए पर जहां पर इसकी बाउंड्री खत्म हो रही है वहीं लाकर छोड़ दीजिए। थोड़ी देर में सभी के सभी डेटा आप टाइमलाइन विंडो पर आ जाएंगे। अब इसे छोटा बड़ा करने के लिए कंट्रोल और माइनस का उपयोग कीजिए, जो कि नम लॉक की में माइनस है, और प्लस का उपयोग बड़ा करने के लिए। तो मैं कंट्रोल माइनस कर रहा हूँ, आपको दिखाऊं पूरा का पूरा डेटा आ चुका है। आप आगे बढ़ाकर भी इसे देख सकते हैं। देखा जाए टोटल तो दो घंटा बावन मिनट की वीडियो इक्यावन सेकेंड और पंद्रह नैनो सेकेंड की है। होम बटन प्रेस करके आप प्ले लाइन को, ये सामने जो लकीर नज़र आ रही है खड़ी है, इसको बोलते हैं प्ले लाइन। इसको शुरू में लाना हो या कहीं आगे पीछे मूव करना हो तो यहाँ पे ये रूलर के जैसे जो दिख रहा है इसे रूलर ही बोलते हैं। अन्य प्रोग्राम में आपने सीखा होगा रूलर, तो ये रूलर के जैसे जो दिख रहा है इस पर कहीं पर भी क्लिक करेंगे तो वहाँ प्रेजेंट हो जाएगा, या फिर यहीं पर भी पॉइंटर को मूव करेंगे तो यह मूव होगा। शुरू में और अंत में ले जाना हो तो होम की और अंत के लिए इंड की का उपयोग करेंगे। तो फिलहाल होम की ले जाते हैं और ये लाए हुए सभी वीडियो को हम डिलीट कर दे रहे हैं। तो अभी ये पहला तरीका था कैसे ड्रैग एंड ड्रॉप करके लाते हैं। दूसरा तरीका सिंपल सा है, इस पर राइट क्लिक कीजिए और यहाँ पे देखिए ऐड टू टाइमलाइन विकल्प आ रहा है। इसका शॉर्टकट है शिफ्ट प्लस इंटर। यदि आपको किसी को बताना नहीं है या फिर समझाना नहीं है, शीघ्रता से काम करना है, तो बिना राइट क्लिक किए शिफ्ट प्लस इंटर की प्रेस कीजिए, तुरंत पहले नंबर के ट्रैक पर ये ऑटोमेटिक वीडियो सभी के सभी आ जाएंगे, शिफ्ट हो जाएंगे। चलिए क्लिक करते हैं, देखिए शिफ्ट हो गए अचानक। तो हमारा प्ले लाइन अंत में आ गया। हम यहाँ पे होम की प्रेस करेंगे प्ले लाइन को शुरू में ले जाने के लिए। अगर जो होम की वर्क न किया हो तो आप कहीं खाली जगह पे क्लिक कीजिए और फिर होम की को प्रेस कीजिए। अब इसे कंट्रोल प्लस की मदद से बड़ा कर लीजिए और एक बार इसे प्ले करके सुन लीजिए। प्ले करने पर ऑडियो के साथ यह वीडियो प्रदर्शित हो रहा होगा। चूँकि मैं आपको बता दूं कि यह ऑडियो आपको रखनी नहीं है, अलग से आपको ऑडियो सॉन्ग्स रखने हैं, तो इसके लिए सभी ऑडियो को आप बंद कर सकते हैं। ऑडियो को बंद करने के लिए दोस्तों मैं आपको बता दूं कि इसी ट्रैक पर यहाँ पर देखें तो वी वन वी ए और यहाँ पर देखें ऑडियो का सिंबल नजर आ रहा है। जस्ट आप इसे एक बार क्लिक कर दीजिए, ऑडियो म्यूट हो जाएगी। सुन पा रहे होंगे और देख पा रहे होंगे कि आपको ऑडियो सुनाई नहीं दे रहा होगा, सिर्फ वीडियो दिखाई दे रहा होगा। तो इस अवस्था में ऐसा आप ऑडियो ऑफ तो कर सकते हैं, लेकिन यह तरीका भी उचित नहीं है। क्यों? क्योंकि मान लीजिए हमें एक वीडियो क्लिप में ऑडियो चाहिए और एक क्लिप में नहीं चाहिए, तो उस अवस्था में कैसे ऑन ऑफ करेंगे? अगर जो एक को ऑन करते हैं तो सभी के सभी ऑन हो जाएंगे और एक को ऑफ करते हैं तो सभी के सभी ऑफ हो जाएंगे। तो इस व्यवस्था से बचने के लिए मैं आपको बता दूं कि सभी ट्रैक को सिलेक्ट रखें। किसको? सभी ट्रैक को। शिफ्ट ए दबाएं, सभी के सभी ट्रैक सेलेक्ट हो जाएंगे। आपने पिछले प्रोग्राम में सीखा होगा कि सभी को सिलेक्ट करने के लिए कंट्रोल ए करते हैं, लेकिन यहाँ पे तीन तरह से सिलेक्ट करते हैं, alt A, control A, shift A. Shift A का अर्थ है कि उस प्ले लाइन पर सभी ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करना। कंट्रोल ए का अर्थ है कि सिर्फ एक ट्रैक यानी कि वन वी ए को सिलेक्ट करना है और उसी को सिलेक्ट रखें तो कंट्रोल ए, या किसी पार्टिकुलर वस्तु को सिलेक्ट करना एक एक करके तो अल्ट के साथ करेंगे। तो फिलहाल यहाँ पे हमने शिफ्ट ए किया क्योंकि सिर्फ यही है, और ऑडियो को म्यूट करने के लिए शॉर्टकट है alt plus A. Alt A करेंगे, सीधे सीधे यह ऑडियो सभी की सभी गायब हो जाएंगी। देखिए सभी की सभी ऑडियो गायब हो चुकी हैं। अब यहाँ से ऑन ऑफ भी करते हैं तो कोई इस पर फर्क नहीं पड़ने वाला। चलिए प्ले करके दिखाते हैं। देखिए आपकी सभी की सभी ऑडियो म्यूट हो चुकी हैं और यहाँ से ऑन ऑफ करके भी चेक कर सकते हैं। ध्यान दीजिएगा दोस्तों, अब वीडियो एडिटिंग का काम शुरू होगा, लेकिन उसको शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि इसके कुछ ज़रूरी शॉर्टकट्स होते हैं या कार्य होते हैं जिनको समझना बहुत ही ज़रूरी होता है। जैसे कि प्ले लाइन को आपको बड़ा छोटा करना है तो कंट्रोल और प्लस का उपयोग करेंगे बड़ा करने के लिए जो न्यूमेरिक कीपैड पे बना हुआ है, और छोटा करने के लिए कंट्रोल माइनस। ध्यान रहे यह वीडियो नहीं सिर्फ ट्रैक को छोटा बड़ा करेगा, जिससे कि सभी क्लिप को एक साथ देख सकते हैं या फिर अलग-अलग देख सकते हैं। अब क्लिप, क्लिप को देख लीजिए, यहाँ पर जब मैं सेलेक्ट कर रहा हूँ तो येलो कलर में हाईलाइट हो रहा है। इसको कहीं पर भी उठा के आप मूव कर सकते हैं। यह एक क्लिप है, एक क्लिप, अभी दूसरा क्लिप, तीसरा क्लिप, चौथा क्लिप, ऐसे ही बहुत सारे क्लिप मिलकर एक साथ इतनी बड़ी फाइल का निर्माण करते हैं। उसके आगे समझना होता है कि किसी भी वीडियो के अंदर कट लगाना हो, कट यानी कि इसको दो भाग में बांटना हो तो उसका शॉर्टकट होता है सी। सी प्रेस करेंगे यह दो भाग में बट जाएगा। देखिए आपके सामने नजर आ रहा है। डिलीट करना हो तो उसे सेलेक्ट करेंगे और डिलीट करेंगे। देखिए डिलीट करते ही ऑटोमेटिक यह स्थान अपने आप एडजस्ट कर लिया। तो इसको बोलते हैं वो इंसर्ट मोड, इसको बोलते हैं इंसर्ट मोड। इंसर्ट मोड की पहचान कैसे होगी? यहाँ पे देखिए ब्लू सिंबल जल रहा होगा। इसको ऑफ करने के लिए कंप्यूटर में या तो इस आइकन को क्लिक कीजिए, ऑफ करते ही यह ओवरराइट मोड में हो जाता है। यदि अब आप किसी क्लिप को डिलीट करते हैं तो यह ऑटोमेटिक एडजस्ट नहीं होगा, वह जगह उतना छोड़ देगा। तो इसके लिए शॉर्टकट होता है कंप्यूटर के कीबोर्ड पे इंसर्ट बटन। इंसर्ट बटन एक बार प्रेस करेंगे तो यह ओवरराइट में जाएगा और एक बार दबाएंगे तो यह इंसर्ट मोड में जाएगा। तो अब आप कार्य के अनुसार इसे ओवरराइट और इंसर्ट मोड में चेंज कर लीजिएगा या फिर कार्य करते वक्त इसकी ज़रूरत पड़ेगी तो याद रखिएगा। मैंने पहला बताया कि किसी भी क्लिप को दो भाग में बांटना हो या कहीं से भी कट करना हो तो सी बटन का उपयोग करेंगे और
एक्स्ट्रा वाले भाग को सिलेक्ट करेंगे और डिलीट कर देंगे। अगर जो इंसर्ट मोड में होगा तो ऑटोमेटिक उतना स्थान एडजस्ट कर लेगा और ओवरराइट मोड में होगा तो उतना स्थान छोड़ देगा। चलिए कंट्रोल जेड करके हम पीछे आ जाते हैं। आप जितना कार्य किए होंगे उतना पीछे जा सकते हैं इसमें। अन्य प्रोग्राम में ऐसा नहीं होता है, लेकिन इसमें जितना प्रक्रिया आपने शुरू से लेकर अंत तक कैसेट बनाने तक भी, यानी कि पूरी वीडियो एडिट करने के बाद भी पीछे आ सकते हैं।
आज के वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में इसी टॉपिक्स के दूसरे पार्ट के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।